हेलो गाइस, मेरा नाम है sujal jaiswal और आप देख रहे हैं JRF with sujal। आपका स्वागत है आज की एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज की वीडियो में काफ़ी हेल्दी डिस्कशन होने वाला है कि अगर आप जून 2024 में, December 2024 में JRF पास करना चाहते हैं तो आपको कितना स्कोर करना पड़ेगा कि JRF के फाइनल कट ऑफ को आप क्रॉस कर जाएं। इसके लिए हमें थोड़ा सा December 2023 को आधार बनाना पड़ेगा। अगर हम December 2023 की फाइनल कट ऑफ देखें तो अभी तक जितनी भी कट ऑफ्स आई हैं, सबसे कम कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग December 2023 की है। हो सकता है 2017-16 में इससे भी कम गई हो, लेकिन जो 2023 की है सबसे कम है। इसमें जनरल कैटेगरी का जो फाइनल कट ऑफ गया था वो 184 नंबर था, OBC का 170, EWS का 178, SC का 160 और ST का 156 पर फाइनल कट ऑफ गया था। तो इसके आधार पर अगर हम देखें तो जून 2024 में भी यहीं कहीं कट ऑफ जाने की संभावना है। लेकिन ऐसा भी नहीं हो सकता कि इतनी कम कट ऑफ जाएगी। बस आप ये ध्यान रखिए, अगर पेपर टफ आता है तो कट ऑफ ज़्यादा जाती है, सॉरी पेपर टफ आता है तो कट ऑफ कम जाती है, और पेपर अगर ईजी आता है तो कट ऑफ ज़्यादा जाती है। अब क्या जून 2024 में भी यही लेवल रहने वाला है? तो मैं अगर आपसे कहूँ तो जी, NTA अब पेपर का लेवल थोड़ा सा टफ ही रखेगा। जून 2024 में थोड़ा सा और टफ पेपर आएगा मेरे अकॉर्डिंग, लेकिन अगर आप अपनी तैयारी अच्छी रखेंगे तो आपको मेरी तरह पेपर सरल लगेगा। जैसे December 2023 का पेपर मुझे इजी लगा था, उसी प्रकार से आपको भी जून 2024 का पेपर इजी लगेगा अगर आप ठीक तरह से पढ़ाई करेंगे। तो आपको कितना स्कोर टारगेट में रखना चाहिए अपने दिमाग में कि आप उतना लेकर आएँ? तो मैं आपको बताऊं, 95 क्वेश्चन तो आपको सही करने हैं। ये आंकड़ा रखिए अपने दिमाग में कि आप किसी भी कैटेगरी से हो। अगर आप जनरल हो तो 100 का आंकड़ा रखिएगा अपने दिमाग में, लेकिन जितनी भी दूसरी कैटेगरीज हैं सब आप ध्यान रखिए कि 95 क्वेश्चन तो आपको सही करने ही हैं। अगर आपने 95 क्वेश्चन सही कर दिए तो आपका JRF done है। अब 95 क्वेश्चन सही करने के लिए अगर हिंदी लिटरेचर की बात करूं तो आपको 65 क्वेश्चन मिनिमम सही करने हैं। 65 से अगर नीचे आपका स्कोर रहता है तो I am sorry, आपका JRF नहीं हो सकता। अगर पेपर सरल आता है तो आपको कम से कम 70 क्वेश्चन सही करने हैं। अगर पेपर का लेवल टफ आता है तो 65 क्वेश्चन हिंदी में सही होने चाहिए। बात करें पेपर 1 की, तो पेपर 1 में अगर कोई बच्चा बहुत अच्छे से तैयारी करता है तो उसके 25 क्वेश्चन सही होते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पढ़ाई करता है, हर उस टॉपिक को पढ़ता है जो पेपर में आने वाले हैं, तो उसके 30 क्वेश्चन सही होते हैं। 30 से ऊपर बहुत कम बच्चों के सही होते हैं। जो टॉपर भी होते हैं वो भी 33, 34 क्वेश्चन तक पहुंच पाते हैं। अगर आपका स्कोर 25 है तो अच्छा है। अगर आपका स्कोर 30 आ रहा है, 30 क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं पेपर 1 में, तो ये तो बहुत अच्छा है। अगर मेरी खुद की बात करूं तो 65 क्वेश्चन मेरे हिंदी में सही थे और 30 क्वेश्चन मेरे पेपर 1 में सही थे December 2023 में, और टोटल हुआ 95। OBC category से मैं आता हूं, OBC category का फाइनल कट ऑफ गया था 170 एंड I got 190।
जनरल के कट ऑफ से भी 6 नंबर ज़्यादा थे। तो अगर आप 95 का स्कोर बना के चलेंगे अपने दिमाग में कि 95 क्वेश्चन मुझे सही करने हैं, तो आप जून 2024 में आसानी से JRF crack कर पाएंगे। बस ध्यान रखिएगा, अगर 95 से आप कम सोचेंगे कि मुझे 80 लेकर आने हैं, 85 लेकर आने हैं, तो आप ध्यान रखिएगा आपका नेट भी क्वालिफाइड नहीं होगा। क्योंकि जितना हम स्कोर यहाँ पर सोच के जाते हैं, पेपर में जब कंप्यूटर के सामने हम बैठते हैं तो वहाँ पर प्रेशर अलग होता है। जब हम सवालों को करते हैं ना, तो आते हुए क्वेश्चन हम गलत करते हैं। December 2023 में मेरी बहुत अच्छी तैयारी थी, उसके बावजूद भी 3 से 4 क्वेश्चन मैंने आते हुए गलत किए। अब आते हुए क्वेश्चन अगर आप गलत कर रहे हैं ना, तो कभी-कभी आप पॉइंट से JRF से रह सकते हैं, पॉइंट से नेट से रह सकते हैं, लेकिन सभी बच्चे आते हुए क्वेश्चन गलत करेंगे। बस कोशिश करिएगा जितना कम गलत करें उतना अच्छा है, क्योंकि जितने भी बच्चे सब करते हैं, आप देखिए इंसान है तो गलती तो होती है। अगर आप गलतियां नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब आप किसी और ही प्लेनेट से हैं। अगर आप पृथ्वी के निवासी हैं तो ज़रूर आप गलतियां करेंगे, लेकिन कोशिश कीजिए कम से कम गलती करें और 95 क्वेश्चन का जो रेशो है उसको अचीव कर लें, ताकि JRF की जर्नी आपकी ईजी हो सके। सो I hope आपको समझ में आया होगा कि आपको दिमाग में क्या टारगेट रखना है। जनरल कैटेगरी के लिए मैं स्पेशल कह रहा हूँ कि आप 100 सोचिए, बाकी जितनी भी कैटेगरीज हैं सब 95 सोचिए। और अगर आप इसे अचीव कर लेते हैं ना, तो आपके रिजल्ट के नीचे ज़रूर लिखा आएगा qualified for JRF and assistant professor. क्योंकि पेपर का लेवल टफ होता जा रहा है तो कट ऑफ भी नीचे आएगी, आप टेंशन मत लीजिए। देखिए इस बार की कट ऑफ भी नीचे गई थी, लेकिन ज़रूरी नहीं है जून 2024 की कट ऑफ भी नीचे जाए, लेकिन अपनी तैयारी अच्छी रखिए और 95 और 100 का रेशो आपके दिमाग में लेकर चलिए। अगर आप इसे कर लेंगे अचीव तो आपका JRF हो जाएगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ पर DM कर सकते हैं मुझे, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पेपर 1 की क्लासेस स्टार्ट कर दी है मैंने, हिंदी की यूनिट 7 की क्लासेस चल रही हैं। अगर आप ये सभी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाइए और वीडियोज़ लाइन से आप उन्हें देख सकते हैं। मिलेंगे जल्दी किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए JRF with sujal. नमस्ते।